हेलो फ्रेंड्स, ये सिंगल फेज का ओपन वेल के लिए fully automatic water level panel है। इसको पावर देके चालू करते हैं। ये फ्लोट स्विच है। फ्लोट स्विच मतलब एक अपर टैंक के लिए है, एक लोअर टैंक के लिए है। यहाँ पे कनेक्शन कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पे फेज, न्यूट्रल और मोटर के आरवाईबी को कनेक्ट करना है। यहाँ के सेंसर के वायर कनेक्ट करना है। ये ये जो वायर है ये अपर टैंक यूवन और कॉमन, ये अपर टैंक की फ्लोट स्विच के लिए है और ये जो वायर है ये लोअर टैंक की फ्लोट स्विच के लिए है। अब इसमें सबसे पहले तो अगर लोअर टैंक में पानी आ जाएगा तब यहाँ पे एल टी एफ लिखा आएगा। अभी एल टी ई दिखा रहा है, मतलब लोअर टैंक एम्प्टी है। जैसे ही लोअर टैंक में पानी आ जाएगा वैसे यहाँ पे एल टी एफ आ जाएगा। देखिए यहाँ पे एल टी एफ आ गया है। अभी मोटर स्टार्ट हो गई है, मोटर सेवन एम्पियर ले रही है। अभी यहाँ पे अपर टैंक को एम्प्टी रखते हैं और लोअर टैंक को फुल रखते हैं तो यहाँ पे यू टी ई आएगा और एल टी एफ आएगा और वोल्टेज का भी स्क्रो, स्क्रोलिंग आएगा। अगर कोई फॉल्ट है तो वो भी दिखाएगा। अभी upper tank empty, lower tank full, इसका इंडिकेशन आ गया। ये एम्पियर का इंडिकेशन है। अभी वोल्टेज ज़्यादा आ रहा है तो इसमें 280 वोल्ट का कट ऑफ है। अभी ये मोटर स्टार्ट हो गई है, मोटर में 7.1 एम्पियर दिखा रहा है। अब जब टैंक फुल हो जाएगी तब मोटर ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोटर ऑटोमेटिक बंद हो गई है, एम्पियर जीरो आ गया है और अपर टैंक फुल दिखा रहा है और लोअर टैंक भी फुल दिखा रहा है। मान लीजिए अगर मोटर में कोई फॉल्ट है, ओवरलोड फॉल्ट है या ड्राई रन का फॉल्ट है, तो फॉल्ट आने के बाद मोटर ऑटोमेटिक स्टार्ट नहीं होगी। तो उसके लिए सबसे पहले आपको ये स्विच प्रेस करके आपको फॉल्ट रीसेट करना होगा। यहाँ पे रीसेट आ गया और ऑटो मोड में भी पैनल चला गया। सबसे पहले तो इसकी सेटिंग कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का स्विच दिखा रहा है, तो स्टार्ट स्टॉप का स्विच को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो सबसे पहले मोड चेंज होगा। या यहाँ पे ऑटो दिखाई दे रहा है तो ये ऑटो मोड में पैनल वर्क करेगा। अगर आपको मैन्युअली ऑन करना है तो मैन्युअल में ऑन आने तक आप स्विच प्रेस करके रखना है। यहाँ पे मोटर ऑन हो गया है। जब आपको मैन्युअली ऑफ करना है तो स्विच को लॉन्ग प्रेस करना है, जब तक ऑफ लिखा हुआ आएगा तब तक आपको प्रेस करना है। अभी ये ऑफ आ गया है। अभी इसका ओवरलोड और ड्राई रन का एम्पियर कैसे सेट करना है करना है वो समझ लेते हैं। सबसे पहले तो लॉन्ग प्रेस करते हैं। डिस्प्ले में ऑयल लिखा हुआ आएगा तब तक हम लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं।
यहाँ पे ओएल आ गया। ओवरलोड एम्पियर की सेटिंग हमें जितने एम्पियर करनी है उतने एम्पियर कर सकते हैं। अभी हम पंद्रह एम्पियर के आसपास कर देते हैं। फिर ओवरलोड डिले का सेटिंग आएगा। ओवरलोड डिले मतलब कितनी देर के बाद ट्रिप होना चाहिए, वो सेकंड के हिसाब से आप सेट कर सकते हो। अभी यहाँ पे 10 सेकंड है तो हम 10 सेकंड ही रहने देते हैं। फिर इसके बाद ड्राई रन एम्पियर का सेटिंग आएगा। अगर मोटर खाली घूम रही है तो कितने एम्पियर पे आपको सेट करना है वो सेट कर सकते हैं। यहाँ पे छः एम्पियर है, हम सात या आठ आपकी मोटर की एचपी के हिसाब से आप कर सकते हैं। फिर इसके बाद ड्राई रन टाइमर का सेटिंग आएगा। अभी ड्राई रन दो तरह से, एक तो सेंसर के हिसाब से भी हो जाएगा और एम्पियर के हिसाब से भी हो जाएगा। ये ड्राई रन टाइमर का सेटिंग भी हम जनरली 10 सेकंड करते हैं तो 10 सेकंड कर लेते हैं। अब पैनल अंदर, पैनल के अंदर क्या क्या आता है वो देख लेते हैं। पैनल के अंदर सबसे पहले तो ये कॉन्टेक्टर आता है, ये कैपेसिटर आता है। अभी ये एक एचपी की पैनल है, इसीलिए 50 एमएफडी का कैपेसिटर है। कैपेसिटर एचपी रेटिंग के हिसाब से चेंज होता है और ये कॉन्टेक्टर भी एचपी रेटिंग के हिसाब से चेंज होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सेंसर के टर्मिनल है, यहाँ पे फ़ेज़ न्यूट्रल और मोटर के आरवाईबी का टर्मिनल है।